अस्सलामुअलैकुम, Noor kitchen dilli में आप सभी का स्वागत है। मैं ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे custard malai cake. उसके लिए हमने लिया है एक कटोरी चीनी। चीनी को डाल देंगे और इसी कटोरी से पानी डाल देंगे एक कटोरी। चाशनी बनाएंगे। चाशनी चिपचिपा बनाना है, वो तार वाले नहीं बनाना है। इसको चलाते चलाते चीनी घुल जाएगा, चाशनी तैयार हो जाएगा। जिस तरह गुलाब जामुन का चाशनी बनता है चिपचिपा सा, इसी तरह इसका भी बनाएंगे केक का। आइए देखिए चाशनी बनके तैयार हो चुका है। गैस को बंद कर देंगे। देखिए तेल तेल लग रहा है ना, इसी तरीके से बनाना है। गैस को ऑफ कर देंगे और ढक के रख देंगे कि ठंडा ना हो। अब हमने लिया है 1 कप दूध, जो 400 ग्राम दूध है। इसमें 400 ग्राम आता है दूध। गैस ऑन कर लेंगे, गैस का फ्लेम कम करेंगे। अब इसको सुसुम कर लेना है गरम। custard पाउडर घोलने के लिए आधा कटोरी दूध निकाल लिया है। इसी में 2 चम्मच custard पाउडर घोलेंगे। वनीला custard पाउडर लिया है, आप कोई सा भी ले सकते हैं। 2 चम्मच लेके घोल लेंगे इसमें दूध के साथ। कि घोल लिया है। दूध में भी उबाल आ चुका है। अब थोड़े थोड़े डालेंगे इसमें और चलाते भी रहेंगे एक हाथ से कि नीचे तले में सटे नहीं।
गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो है। 4 बूंद रोज बोतल डाल देंगे। 4 बूंद गुलाब जल डाल दिए हैं। आपके पास अगर इलायची का पाउडर हो तो वो भी डाल सकते हैं, हमारे पास ख़त्म हो चुका है इसलिए रोज़ वाटर डाल दिए हैं। ऐसे चलाते रहेंगे आराम आराम से, नीचे तले में चिपके नहीं। 2 से 3 मिनट हो चुका है पकाते हुए, गाढ़ा हो गया है। अब इसको गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको चलाते ही रहेंगे, नहीं तो नीचे चिपक जाएगा। खूब अच्छा से पक गया है। घर का मलाई है, डाल देंगे। आप चाहे तो बाहर का क्रीम भी डाल सकते हैं। मलाई डालने से अच्छा टेस्ट आता है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, ठंडा होने पर और गाढ़ा हो जाएगा। देखिए हम ये वाले टोस्ट लिए हैं, आप इसको रस भी बोलते हैं। ऐसे वाले आप कोई सा भी ले सकते हैं। पहले से गहरा सा प्लेट ले लिया है, आपके पास जो भी हो उसमें डाल के आप बना सकते हैं। अगर चाशनी ठंडी हो जाए तो आप फिर से गर्म भी कर सकते हैं। अब चाशनी को डालेंगे रस पे, सॉफ्ट हो जाएगा जल्दी। इस तरीके से बनाइए आप, बहुत अच्छा बनके तैयार होता है। और इस पर सारे पर डाल देंगे।
अब ड्राई फ्रूट जो भी आपको पसंद है आप डाल सकते हैं। हम लिए हैं काजू, बादाम, किशमिश और नारियल को कद्दूकस कर लिया है। अब सबको इस पर गार्निशिंग कर देंगे। 1 घंटा के लिए इसको सेट होने के लिए रख देते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। देखिए custard malai cake बनके तैयार हो चुका है। एक बार हमारे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए घर में और फैमिली और दोस्तों में शेयर कीजिए। देखिए कितना अच्छा बनके तैयार हो चुका है। देखिए कितना सॉफ्ट बना है। बहुत आसान से रेसिपी है, आप जब चाहे बना के घर में बच्चों को खिला सकते हैं। एंजॉय कीजिए। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ subscribe कीजिए। बहुत बहुत सपोर्ट की ज़रूरत है आप लोगों की। दुआओं में याद रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much.